Hello guys, welcome to my YouTube channel. और आज का हमारा जो टॉपिक है वो है मैजिक नंबर्स। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं हमारा आज का टॉपिक। गाइस, न्यूक्लियस के अंदर जो होते हैं आपके प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं। तो जब स्टडी की गई इन चीज़ों की तो हमने देखा कि कुछ पर्टिकुलर नंबर्स के लिए क्या होती हैं, जो न्यूक्लियाई है वो बहुत ज़्यादा स्टेबल होती है। ठीक है, वो नंबर्स क्या थे, देखिए प्रोटॉन के लिए थे two, eight, twenty, twenty eight, fifty और एटी टू। ऐसे ही न्यूट्रॉन के लिए क्या थे, two, eight, twenty, twenty eight, fifty, eighty two और वन ट्वेंटी सिक्स। तो इन नंबर्स को क्या कहा गया आपका मैजिक नंबर्स। देखिए, nuclei containing the following numbers of protons and neutron exhibit very high stability. देखिए क्या होता है, इन नंबर्स अगर उसमें इतने नंबर ऑफ प्रोटॉन्स और इतने नंबर ऑफ न्यूट्रॉन हुए ना, तो वो न्यूक्लियाई जो है बहुत ही ज़्यादा स्टेबल देखी गई हमारी, वो बहुत ज़्यादा हाई स्टेबिलिटी उसके अंदर देखी गई। जबकि अगर यहाँ पे टू की जगह थ्री हो गया तो वो स्टेबिलिटी नहीं थी, या ये कह लो ट्वेंटी एट की जगह पे ट्वेंटी सेवन या ट्वेंटी नाइन हो गया तो वो स्टेबिलिटी हमें नहीं देखी गई। सिर्फ इन नंबर्स के लिए जो है वो स्टेबिलिटी देखी गई। Above numbers are popularly known as magic numbers. और ऊपर के जो नंबर्स हैं इन्हें क्या बोला गया आपका मैजिक नंबर। ये मैजिक नंबर एक तरीके से आप लगा लो जैसे इनर्ट गैस होती है, इनर्ट गैस में हम बोलते हैं आउटर मोस्ट शेल जो है कंप्लीट है, कंप्लीटली फिल्ड है, तो इसलिए वो अब फर्दर रिएक्शन नहीं करती हैं और जो है एक स्टेबल हो जाती है, हम लोग ये कहते हैं। सेम इसी तरीके से इनका भी था कि ये जो है न्यूक्लियस जो एक शेल की तरह बिहेव करता है और उसके बाद से ये अगर ये नंबर्स ऑफ उसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है तो वो क्या हो जाएँगे, स्टेबल हो जाएँगे। तो मैजिक नंबर एक तरीके से क्या है आपके इनर्ट गैस की तरह है। ठीक है, जैसे इनर्ट गैस में आपके आउटरमोस्ट शेल फिल होती है, उसी तरीके से आपका जो है यहाँ पर न्यूक्लियाई में ये नंबर होने पे न्यूक्लियाई की जो शेल है उसे हम क्या बोलते हैं कि वो क्या हो गई है, फुल्ली फिल्ड हो गई है। ये जो है हम लोग आगे अगली वीडियो में जो मैं बनाऊँगी शेल मॉडल, उसमें हम लोग डिस्कस करेंगे। अभी हम लोग सिर्फ मैजिक नंबर्स के बारे में देखेंगे कि मैजिक नंबर्स हैं क्या। ये तो बात होगी मैजिक नंबर की। अब क्या होता है, जैसे किसी कोई एक ऐसा एलिमेंट होगा जिसमें आपका प्रोटॉन में भी मैजिक नंबर देखने को मिलेगा और न्यूट्रॉन में भी हमारा क्या देखने को मिलेगा, मैजिक नंबर देखने को मिलेगा। यानी कि उस न्यूक्लियाई में दो, दो मैजिक नंबर हैं, एक प्रोटॉन का है और दूसरा क्या है, न्यूट्रॉन का है। जैसे कि आपका हीलियम, हीलियम में क्या होता है, जेड इक्वल टू टू, यहाँ पे प्रोटॉन टू है और एन इक्वल टू टू, यहाँ पे न्यूक्लियॉन्स भी क्या, न्यूक्लि-, न्यूट्रॉन्स भी क्या है यहाँ पे टू ही है। ऐसी ऑक्सीजन के लिए है जेड इक्वल टू एट और एन इक्वल टू एट। इसी तरीके से और भी हैं। तो इस तरीके की न्यूक्लियाई को जिसमें आपका प्रोटॉन भी मैजिक नंबर शो कर रहा है और न्यूट्रॉन पे भी क्या है, मैजिक नंबर है, तो इस तरीके के न्यूक्लियाई को हमने बोला डबली मैजिक न्यूक्लियाई। और ये क्या होता है, बहुत ही ज़्यादा हाई स्टेबिलिटी हमारी क्या करता है, शो करता है। तो मैजिक नंबर यहाँ पे I think clear होगा कि मैजिक नंबर्स क्या है। ये two eight twenty twenty eight fifty eighty two ये क्या है? मैजिक नंबर्स हैं। अगर ये नंबर्स ऑफ प्रोटॉन या ये नंबर्स ऑफ न्यूट्रॉन हमें किसी न्यूक्लियाई में देखने को मिलते हैं तो वो क्या होते हैं? बहुत ही ज़्यादा स्टेबल होते हैं। और उसी तरीके से अगर आपका एक ही न्यूक्लियाई के अंदर आपका प्रोटॉन भी आपको मैजिक नंबर शो कर रहा है और न्यूट्रॉन भी अगर आपको मैजिक नंबर शो कर रहा है तो वो भी क्या है, बहुत ज़्यादा हाईली स्टेबल होता है। और ऐसे न्यूक्लियाई को हम क्या बोलते हैं, डबली magic nuclei. अब देखते हैं कि किस बेसिस पे हमने ये शेल मॉडल इसको बोला या ये कह लीजिए मैजिक नंबर से हमें क्या-क्या देखने को मिला उस न्यूक्लियाई के अंदर। देखिए, nuclei containing magic numbers of proton and neutron show very high stability compare to the nuclei containing one more electron of same kind. बोल रहा है अगर किसी न्यूक्लियाई में मैजिक नंबर हमें देखने को मिल रहा है तो वो बहुत ही ज़्यादा स्टेबिलिटी शो कर रहा था, बजाय इसके कि अगर उसमें तुम एक से एक और एक और प्रोटॉन या एक और न्यूट्रॉन जो है क्या कर दो, ऐड कर दो, वो वाला जो है नहीं कर रहा था इतनी ज़्यादा स्टेबिलिटी शो जितनी आपकी जिसमें मैजिक नंबर है वो शो करता है। जैसे मान लीजिए आपका यहाँ पे हीलियम है, हीलियम के अंदर आपका टू था, ठीक है, और अगर आप लिथियम देख लेते हैं, लिथियम में आपका थ्री है, तो लिथियम इतनी ज़्यादा शो नहीं कर रहा था जितनी हीलियम ने आपकी शो करी स्टेबिलिटी, ठीक है। The naturally occurring isotopes whose nuclei containing magic number of neutron और proton have generally greater relative abundance greater than sixty percent, ठीक है। एग्जाम्पल है इसका isotopes of S R N equal to fifty have relative abundance of eighty two point fifty six percent, sorry eighty two point five six percent. देखिए ये है कि अगर आपका कोई मैजिक नंबर शो कर रहा है, कोई न्यूक्लियाई आपका मैजिक नंबर शो कर रहा है, तो उसके जो आइसोटोप्स के जो नेचुरल नेचर में अकरेंगे वो काफ़ी ज़्यादा उसकी क्या होगी, अबेंडेंस होगी, वो बहुत ज़्यादा मात्रा में आपको मिलने वाले हैं नेचर में, जैसे कि आपका एस आर का केस है, ठीक है। अगला देखिए, the number of stable isotopes of an element containing a magic number of proton is usually large compare to those of other elements. Example, calcium Z equal to 20 has 6 stable isotopes while argon Z equal to 18 has only 3 stable isotopes. बोल रहा है कि जैसे अगर आपका यहाँ पे कैल्शियम मैंने एग्जाम्पल पे ले रखा है, देखिए कैल्शियम के एग्जाम्पल समझिए कि कैल्शियम के पास Z equal to क्या है, 20 है, 20 एक अपने आप में मैजिक नंबर है। तो जो कैल्शियम के हमें आइसोटोप्स देखने को मिलते हैं, जो स्टेबल आइसोटोप्स हमें कैल्शियम के देखने को मिलते हैं, वो होते हैं 6, ठीक है। जब भी, जबकि उसके आसपास का अगर हम आर्गन देखते हैं जिसका Z equal to eighteen है, उसके स्टेबल आइसोटोप्स क्या हैं, सिर्फ और सिर्फ 3 हैं। तो हम क्या कह सकते हैं, जिन नंबर्स के पास प्रोटॉन वाला क्या है, प्रोटॉन वाला मैजिक नंबर है, उसके आइसोटोप्स क्या होते हैं, ज़्यादा मिलने की संभावना हमें दिखती है कि उसके आइसोटोप नेचर में ज़्यादा हमें मिलेंगे। जैसे कैल्शियम के 6 हैं और आपके आर्गन के जबकि 3 ही हैं, क्योंकि इसका मैजिक नंबर यहाँ पे प्रोटॉन मैजिक नंबर शो नहीं कर रहा है। सेम इसी तरीके से आइसोटोन्स के केस में होता है, सिर्फ डिफरेंस ये हो जाता है कि आइसोटोन्स के केस में आपका मैजिक नंबर न्यूट्रॉन शो करते हैं, यहाँ पे प्रोटॉन शो नहीं करते। देखिए, the number of naturally occurring isotones with magic number of neutron is usually large compare to those in the immediate neighbour. Example, At n equal to 82 state isotones are 7, while at n equal to 80 stable isotones are only 3। ठीक है, सेम वैसे ही जैसे ऊपर प्रोटॉन के केस में था कि वहाँ पे आइसोटोप्स आपके, जब प्रोटॉन अगर मैजिक नंबर शो कर रहा है तो आइसोटोप्स उस एलिमेंट के हमें बाकी एलिमेंट से ज़्यादा देखने को मिलते हैं। और यहाँ पे आइसोटोन्स के केस में है, अगर आपका न्यूट्रॉन जो है उस, आ, उस एलिमेंट का न्यूट्रॉन जो है आपका क्या कर रहा है, मैजिक नंबर शो कर रहा है, तो उसके आइसोटोन्स हमें ज़्यादा देखने को मिलते हैं बजाय किसके, अदर एलिमेंट्स के। जैसे यहाँ पे n equal to eighty two है, ये क्या है आपका मैजिक नंबर है, तो इसके आइसोटोन्स हमें 7 देखने को मिलते हैं, जबकि एन इक्वल टू एट्टी जहाँ पे मैजिक नंबर नहीं है उसके आइसोटोन सिर्फ हमें क्या कितने देखने को मिलते हैं, 3 देखने को मिलते हैं। देखिए नेक्स्ट है the end product of 3 radioactive series are isotopes of lead P B two zero six, P B two zero seven, P B two zero eight, which all have the magic number Z equal to 82 of protons in their nuclei. Uh, जैसे आपने रेडियो एक्टिव सीरीज पढ़ी होंगी, रेडियो एक्टिव सीरीज में क्या होती है, चार रेडियो एक्टिव सीरीज अगर हम देखते हैं तो चार में से तीन आपकी क्या होती है, लेड पे आके ख़त्म होती है। ठीक है, क्यों? क्योंकि लेड क्या है, इसके पास क्या है, मैजिक नंबर है और ये अपने आप में क्या है, काफ़ी स्टेबिलिटी शो करता है। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ बुक में, ये देखिए ये वाली जो है ये यूरेनियम की है, इसमें भी आपका लास्ट में जो आपका लास्ट प्रोडक्ट मिल रहा है वो आपका पीबी मिल रहा है। यहाँ पे पीबी टू जीरो सिक्स है, यानी कि पीबी का आइसोटोप्स कौन सा वाला है, 206 है। और जबकि यहाँ थोरियम वाले में देखिए यहाँ पे भी आपको क्या मिल रहा है, पीबी 208 मिल रहा है। और एक्टिनियम में भी आपका क्या मिल रहा है, पीबी 207, यानी कि इसमें लास्ट प्रोडक्ट क्या मिल रहा है आपका, लेड मिल रहा है। जबकि इधर आप देखेंगे इसमें नेपच्यूनियम में इसमें नहीं मिल रहा है। ठीक है, बाकी ये तीन जो चार में से तीन सीरीज है इनमें हमें क्या मिल रहा है, लास्ट प्रोडक्ट जो हमें मिल रहा है वो क्या है, पीबी यानी कि लेड मिल रहा है। क्यों? क्योंकि ये क्या है, अपने आप में इसके अंदर मैजिक नंबर है। ठीक है, इसमें 82 क्या है आपका मैजिक नंबर है, तो इसमें मैजिक नंबर है और ये क्या है, स्टेबल है आपका, इसीलिए हमें लास्ट प्रोडक्ट क्या मिल रहा है, पीबी का मिल रहा है। नेक्स्ट देखिए, the neutron capture cross section of nuclei with magic number of neutron are low compared to its neighbourhood because its neutron shell is close. Similarly nuclei with magic proton number have low proton capture cross section. बोल रहा है कि अगर आपका न्यूट्रॉन वाला जो है, न्यूट्रॉन में क्या होता है, अब आपका अगर मैजिक नंबर है तो मैंने बोला उसका सेल क्या होगा, कंप्लीटली फिल्ड होगा। अगर उसका सेल फिल्ड होगा तो उसमें अगर आप दूसरा न्यूट्रॉन डालोगे तो वो उसे कैप्चर नहीं करेगा, इसीलिए उसका न्यूट्रॉन कैप्चर वाला क्या होगा, न्यूट्रॉन कैप्चर क्रॉस सेक्शन आपका कम होगा। सेम दूसरे केस में आपका प्रोटॉन वाला है, अगर प्रोटॉन के पास मैजिक न्यूक्लियाई है, यानी कि न्यूक्लियाई के पास प्रोटॉन जो है मैजिक नंबर है, प्रोटॉन का जो है मैजिक नंबर है, तो उसका प्रोटॉन कैप्चर क्रॉस सेक्शन क्या होगा, कम होगा। ठीक है, तो ये बात थी हमारे मैजिक नंबर्स की। नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट टॉपिक के संग। नेक्स्ट वीडियो में जो है हम लोग शेल मॉडल को डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।